वेल्कम टू मैं चैनल आज मैं बताने जा रहे हूँ है दरबात शादियों वाली आम की खीर इसके लिए मैं लिए हूँ सवा लिटर गाड़ा दूद फुल फैट वाला दूद मिल्क मैं लिए हूँ एक बड़े साइसका आम 200 ग्राम खोवा 100 ग्राम शकर 1 टेबल स्पन कस्टड कस्टड पॉडर दूद बॉइल हो रहा जब तक हम थोड़ा सा दूद डालके जो खीर के लिए सवा लेटर दूद लिया थे उसमें सी थोड़ा दूद निकाल लिके इसमें खोवे में डाल लिए और इसके लुंड़ों को जो इसमें लंस बने वी है उसका फोड़ के रिजॉल्फर के रखेंगे घोल बना के रखेंगे खोवे का चलिए खोवे में जो गुटलियां बनी वी थे उसको मैं दूद डालके घोल बना के रख लेगे चलिए दूद बॉइल होना शुरू हो गया और इसको एक पांस से साथ मेर तक इसको अच्छे से पका लेगे चलिए मैं आम के पीसेस कर दी इसको ग्रेंड कर लेंगे और यह छोटे-छोटे पीसेस के बाहर एक पीसेस करी यह मैंगो की खीर में सापित डाल देंगे अगर मैं आम का सीजन ना रहा तो मैंगो के टिन मिलते बजार में वो लेकर आप यह खीर बना सकते और यह कस्टाट का घोल बना के रख लेंगे थोड़ा-थोड़ा पाने दलते हुए इसका घोल बना लेंगे जले दूद को मैं पान से साथ मिन तर अच्छे से इसको पका ली अच्छा पक गया है अब इसमें जो खीर जो खोवा रखे थे वो मिला देंगे खोवे के साथ शक्कर भी ताल देंगे फ्लेम को धीमा करके शक्कर दालके मिलाते जाएंगे अगर खोवा आपके पास नहीं है नहीं मिल रहा तो आप मिल्क मेट भी डाल सकते हैं दूद में शक्कर दालने के बाद दूद पतला हो जाथा शक्कर जो घुल जाते हैं डिजॉल्व रहा थी दूद पतला हो जाता फिर दूद को एक पान से साथ मिन तक इसको अच्छे से पका लेंगे दूद जरा गाडा होने तक चलिए शक्कर दालने के बाद शक्कर और खोवा दालने के आथ पान से साथ मिन तक अच्छा सा पकाली में दूद को थोड़ा गाडा हो जाए अब इसमी जो कस्टड का घुल बनाके रहा थे वो आहिस्ता से दालते जाएंगे एक हाथ से दालते जाएंगे तुसरे हाथ से चमचे से मिलाते जाएंगे ने तो इसके गुटलियां मन जाते हैं इससे कंसिस्टेंसी गाड़ी होने तक इसको डालते जाएंगे और मिलाते जाएंगे चलिए इसी कंसिस्टेंसी जितनी चाहिए ति उतनी हो गई मीडियम रहना ज्यादा घड़ी ने हो जाना पतली भी ना खीर इससी कंसिस्टेंसी इतनी हो रहना कम सिका चलिए खीर बन चुकी है अब इसको निकाल के फ्लेम को बन कर देंगे और इसको निकाल के ठंडा कर दे आम में थोड़ी से शकर दाली में 1 tablespoon शकर दाल के इसको ग्राइंड कर देंगे चलिए खीर को मैं ठंडी कर लिए ठंडी होगा खीर जो आम का पल्प निकाल कर रखेते वो इसमें मिला देंगे अगर आम रसालाम है रसका है तो आप वो भी दाल सकते रस निकाल के चलिए इसमें जो छोटे-छोटे pieces कट करकर करते वो भी मिला देंगे चलिए serving ball में दालेंगे इसके उपर से थोड़े कटेवे पिस्ते और कटेवे बादम सर्फ करते वो उपर से दालेंगे चलिए आम के खीर की रेसिपी मेरे मुकमल हो चुकी है आप एक बाद जरूर बनाएंगे आपको बहुत पसंद आएंगे और माशाला बहुत टेस्टी बनी आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज लाइक शेर सब्सक्राइब करिए शुकरिया प्लीज बनाएंगे